हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम बनाने वाले हैं, आप बताइए कमेंट में क्या बना रहे हैं। लेकिन वैसे बता दूं आपको, हमने लिए है मैदा और मटर बनाने वाले हैं हम आज। तो मटर बनाने के लिए दोस्तों हमने लिए मैदा, उसमें डालेंगे हम प्रॉपर मोइन और उसमें अच्छे से मिक्स करेंगे हम। तो हमने मोइन डाल दिया है और अब डाल रहे हैं उसमें अच्छे से। और अब आप देखेंगे कि इसको सारा डालने के बाद हम दोनों हाथों से इसे करने वाले हैं मिक्स। तो दोस्तों मोइन को थोड़ा गर्म कर लीजिए, अजवाइन डाल लीजिए मैदा में, थोड़ा नमक डाल लीजिए, बस। उसके बाद आप वो डाल के मोइन और अच्छे से इसे मिक्स करना है आपको। तो दोस्तों आप अगर आपको मटर पसंद है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य लिखिए किस किस को मटर पसंद है। और हम करते हैं इसको अच्छी तरह से मिक्स। और मिक्स करने का भी एक अलग तरीका होता है दोस्तों, बिल्कुल भी गांठें नहीं होनी चाहिए इसमें, प्रॉपर से मिक्स होना चाहिए मोइन। उसके लिए हमें चाहिए गुनगुना पानी गूंदने के लिए। तो हमने ले लिया गुनगुना पानी और हम अब मैदा का आटा गूंदते हैं। इसके बाद दोस्तों गूंदने के बाद हमने बनाए हैं लोए। लोए के बाद हम बनाते हैं, बेलते हैं इसको। बेलने के बाद हम कट करेंगे इनको छोटे-छोटे साइज में। और दोस्तों मेहनत थोड़ी लगती है लेकिन चीज़ एक नंबर की बनती है। आप खाएं और अपने कमेंट बॉक्स में बताएं कि कैसे बनते हैं मटर और कैसे लगे आपको ये मटर की रेसिपी। और ये बना दिए हमने कटिंग करके छोटे-छोटे, थोड़े न्यूज़पेपर रखने से थोड़ा हल्का सा ये सूख जाए थोड़ा सा, तो इसके बाद जब बनेंगे करकरारे एकदम से, आप देखेंगे कि उनका टेस्ट एकदम होटल जैसा आएगा। तब आप होटल से जो लेके आते हो मटर, वही टेस्ट इसमें आपको मिलेगा। तो दोस्तों हमने और भी कटिंग की है और बहुत सारे कट करके डालते हैं फ्राई करने के लिए। और हमारे हो गए मटर तैयार।